अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हो गए। तो आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह हम लोग चैप्टर नंबर फिफ्टीन जो है वो क्विकली रिवाइज़ करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने जो है वो रिस्पायरेशन वाला चैप्टर देखा हो, उसका लेक्चर सुना हो, तो उसके लास्ट में मैंने कहा था कि आप लोगों ने जो रिस्पायरेटरी डिसऑर्डर्स जो हैं वो खुद कर लेने। लेकिन यहाँ पर जो है वो मैं उसको पाँच से दस मिनट में वाइंड अप करता हूँ, तो फिर उसके बाद हम लोग homeostasis वाला चैप्टर जो है वो स्टार्ट करते हैं। तो अगर आप लोगों ने वो वाला चैप्टर नहीं सुना, वो लेक्चर नहीं सुना रिस्पायरेशन वाला, तो पहले कोशिश करें कि पहले वो सुना है एंड उसके बाद जो है वो इसकी तरफ आए। अब यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास जो है वो रिस्पायरेटरी डिसऑर्डर्स को उन्होंने <clears throat> दो पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। एक को हम लोग कहते हैं लोअर अपर रिस्पायरेटरी डिसऑर्डर्स और एक होते हैं लोअर रिस्पायरेटरी डिसऑर्डर्स, ठीक है। पहले हम लोग अपर रिस्पायरेटरी डिसऑर्डर्स कहते हैं। अब आप लोगों ने फर्दर ये भी याद रखना है कि हमारे पास कौन कौन से डिसऑर्डर अपर में आते हैं और कौन कौन से लोअर में आते हैं। समटाइम्स वो क्वेश्चन कर सकता है कि all of the following are the disorders of upper respiratory except. तो लाइक इस तरह से भी आप लोगों को इन डिसऑर्डर्स का पता हो कि हमारे पास ये अपर रिस्पायरेटरीज हैं या लोअर्स हैं। तो अपर में हमारे पास फर्स्ट ऑफ ऑल आता है साइनोसाइटिस। अब साइनोसाइटिस क्या है? ये जो नोजल साइनसेस होते हैं ना, इनकी इन्फ्लेमेशन को हम लोग कहते हैं साइनोसाइटिस। जब किसी भी डिजीज़ के लास्ट में I T I S आ जाए, ठीक है, तो वो हमेशा उसका मतलब होता है इन्फ्लेमेशन, ठीक हो गया। ये चीज़ पॉइंट में रखना है कि आप लोगों ने साइनोसाइटिस हमारे पास ये inflammation of nasal nasal sinuses को कहते हैं। अब हमारे पास कुछ एक्यूट साइनोसाइटिस होते हैं, कुछ क्रॉनिक होते हैं। एक्यूट जो है इसमें टू टू वीक्स लगते हैं और हमारे पास जो क्रॉनिक होते हैं ये मच लॉन्गर जो है वो टाइम तक रहते हैं। अब साइनसेस क्या है? Basically holes in the skull between the face facial bones, ठीक है, holes in the skull between facial bones, ये साइनसेस हैं और इनकी इन्फ्लेमेशन को हम लोग कहते हैं ये साइनसाइटिस है, ठीक है। जस्ट डेफिनेशन आपको पता हो, एक्यूट का और क्रॉनिक का जस्ट ये पीरियड टाइम पीरियड पता हो, इंक्यूबेशन पीरियड पता हो। अब हमारे पास चार तरह के साइनसेस हैं, ठीक है। Two inside the cheek bones जिसे हम लोग मैक्सिलरी साइनसेस कहते हैं, और टू अबव the eyes होते हैं जिसको हम लोग फ्रंटल साइनसेस कहते हैं। अगर आप लोगों ने स्कल की जो है वो जस्ट उसका स्ट्रक्चर देखा हो खोपड़ी का, तो फेस वाली साइड पे आप लोगों ने देखा होगा कि मैक्सिलरी रीजन जो होता है ये मैक्सिला, अब मैं आपको यहाँ पे किस तरह बताऊँ तो इसके लाइक कहता है कि यहाँ के इसके इनसाइड दो साइनसेस होते हैं या दो होल्स होते हैं और हमारे पास आइज़ के अबव दो होल्स होते हैं। तो ये बेसिकली हमारे पास साइनसेस होते हैं, इनकी इन्फ्लेमेशन को हम लोग कहते हैं साइनोसाइटिस। अच्छा, ये साइनस इसके आप लोगों ने ये रीजन्स भी याद रखने हैं, ठीक है, पता होने चाहिए। अब साइनस कहता है कि हमारे पास मेम्ब्रेन एंटीबॉडी इसको छोड़ लें। Next causes and risk factors हैं। इन्फेक्शन हो सकता है किसी भी तरह का इन्फेक्शन बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी हो सकता है वायरल भी हो सकता है एलर्जिक रिएक्शन की वजह से भी हो सकता है एनवायरमेंटल एजेंट की वजह से भी हो सकता है। लाइक इसमें एमसीक्यू पॉइंट नहीं है। साइन एंड सिम्टम्स जस्ट बस वही है फीवर वगैरह नोजल एब्स्ट्रक्शन एंड ये होता है loss of sense of smell and ये होता है। ट्रीटमेंट्स में एज सच नहीं है जो कि ध्यान में रखनी है। जस्ट आप लोगों को साइनोसाइटिस का जस्ट इंट्रोडक्शन पता हो कि हमारे पास इसको inflammation of nozzle nozzle sinuses है। एक्यूट क्रोनिक का पता हो फर्दर ये साइनसेस पता हो कि ये होता क्या है। Basically it is a hole in the skull between face and between the facial bones और ये जो चार साइनसेस हैं इनका पता हो that is it सिर्फ ये तीन चीज़ें हैं। दूसरी हमारे पास आ जाती है जो डिजीज़ है वो है <clears throat> डिसऑर्डर है सॉरी वो है ओटिटिस मीडिया ओटिटिस मीडिया देखें ओटिटिस मीडिया नाम से जो है वो मैंने आपसे पहले भी कहा था I T I S आएगा तो this means it is a inflammation तो it is the inflammation of middle ear ठीक है? अब आपको अगर आपको अगर प्रैक्टिस टेस्ट याद हो तो उसमें मैंने आपसे कहा था कि हमारे पास otitis media is the inflammation of outer ear middle ear inner ear option D में दिया था बोथ बी एंड सी यानी कि both middle and inner ear तो मैंने मोस्टली स्टूडेंट्स ने most middle and inner ear को सिलेक्ट किया था, लेकिन it is just the inflammation of middle ear not inner ear और आउटर ईयर ठीक है? तो ये चीज़ आप लोगों ने हमेशा अपने ध्यान में रखनी है कि ये सिर्फ मिडल ईयर के इन्फेक्शन होता है। <clears throat> इसमें हमारे पास यूस्टेशियन ट्यूब जो है वो कहते हैं कि यूज़ की जाती है outside mucus middle ear and inflammation of the middle ear like just आप लोग जस्ट इसमें इसकी डेफिनेशन याद कर लें that is it बाकी फैक्टर्स देख लेते हैं चिल्ड्रंस अच्छा इसमें चिल्ड्रंस ज़्यादातर अफेक्ट हो रहे होते हैं, ठीक है? और uh, बाकी लाइक इसमें एम सी क्यू पॉइंट नहीं है, ठीक है? जैसे आपको पता हो कि otitis media is the inflammation of middle ear middle ear फिर बोल रहा हूँ मिडिल ईयर उसके बाद हमारे पास अब लोअर रिस्पायरेटरी डिसऑर्डर्स आते हैं। इसमें हमारे पास निमोनिया होता है और ट्यूबरकुलोसिस होता है। अब निमोनिया क्या है? समटाइम्स <clears throat> यहाँ से भी जस्ट इनकी डेफिनेशन पूछ लेते हैं, ठीक है? अब निमोनिया हमारे पास it is the inflammation of alveolar walls plus pressure of the fluid and the pus in the alveolar sac ठीक है? जस्ट सिंपल it is the हमारे पास ये एल्वियोलर वाल की इन्फ्लेमेशन होती है और हमारे पास फ्लूइड या पस जो है वो एल्वियोलर सैक्स के अंदर आ जाता है, उसको हम लोग निमोनिया कहते हैं, ठीक है? कॉज एंड रिस्क फैक्टर्स में इसके थर्टी डिफरेंट कॉजेज हैं। एम सी क्यू हो सकता है कि how many causes are there for pneumonia तो हमारे पास वो थर्टी डिफरेंट बस ये वर्ड जो है वो आप लोगों को याद हो। बाकी फर्दर जस्ट जस्ट आप इसके ये इसको एक मरतबा पढ़ भी लें, ठीक है? वायरसेस बैक्टीरियल इन्फेक्शन माइकोप्लाज्मा ये अच्छा आपसे क्वेश्चन कर सकते हैं कि हमारे पास जो निमोनिया है ये वायरल डिजीज़ है वायरल डिसऑर्डर है बैक्टीरियल है, क्या है? तो आप ये अगर रिस्क फैक्टर में देखें, इसमें देखा है वायरसेस भी इन्वॉल्व होते हैं बैक्टीरियल इन्फेक्शन मीन्स ये सारा इसमें फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं। डिफरेंट उसमें नीचे बैक्टीरिया के नाम दिए हुए हैं स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया होता है हीमोफीलिया इन्फ्लुएंजा होता है ठीक है? स्टेफिलोकोकस होता है। तो लाइक ये भी ध्यान में रखने की ज़रूरत नहीं, जस्ट आपको पता हो कि ये both viral and viral and bacterial infection है, थर्टी डिफरेंट कॉजेज हैं और डेफिनेशन बताओ that is it, ठीक है। माइकोप्लाज्मा प्लूरल इफ्यूजन क्या कहते हैं, फ्लूइड अराउंड the lungs, ठीक है, ये पता हो। माइकोप्लाज्मा क्या होता है, माइकोप्लाज्मा इसमें हमारे पास जो lungs होते हैं इनके गिर्द जो है वो हमारे पास आ, जो फ्लूइड होता है, ठीक है, प्लूरल इफ्यूजन हो जाती है, ठीक है, सिंपल एज that. और इसमें हमारे पास फर्दर एम्फिसीमा आ जाता है। एम्फिसीमा हमारे पास जो है वो ये भी सेम चीज़ है, माइकोप्लाज्मा के रिलेटेड ही है। हमारे पास जो प्लूरल कैविटी होती है ना, जहाँ पर जो है वो ये प्लूरल फ्लूइड होता है lungs के गिर्द, तो उसमें पस पीप पीप जिसे हम लोग कहते हैं वो उसकी फॉर्मेशन होना शुरू हो जाती है, ठीक है। और ये जो हाइपो हाइपोन्यूट्रीमिया है, इसमें सोडियम की अमाउंट जो है वो डिक्रीज़ हो जाती है और या हाँ बस डिक्रीज़ हो जाती है। यहाँ पर मैंने आपको दोबारा रिवाइज़ करवाता हूँ निमोनिया का, जस्ट आप लोगों ने इंट्रोडक्शन याद करना है, यही ध्यान में रखने के हमारे पास की थर्टी डिफरेंट कॉजेज़ हैं, ये both bacterial and viral infection है। नेक्स्ट हमारे पास माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा में प्लूरल प्लूरल इफ्यूजन होती है, fluid around around the lungs. उसके बाद हमारे पास एम्फिसीमा है, एम्फिसीमा हमारे पास ये प्लूरल कैविटी के गिर्द पस फॉर्मेशन हो जाती है। हाँ, जो हाइपोन्यूट्रीमिया है इसमें हमारे पास जो है वो सोडियम की अमाउंट कम हो जाती है। सिम्टम्स में एज सच कुछ भी नहीं है, ठीक है, ठीक है, बस आप लोगों ने यही चीज़ें चीज़ें जो है वो जहन में रखनी है। ट्यूबर क्लासेस आता है, tuberculosis it's the bacterial infection of the lungs. अब देखिए मैंने निमोनिया का कहा था, निमोनिया हमारे पास बैक्टीरियल भी है वायरल भी है, ठीक है, लेकिन tuberculosis it is a bacterial infection. MCQs sometimes इतना कॉमन एमसीक्यू आ जाता है कि स्टूडेंट्स वहाँ पर बहुत कंफ्यूज होते हैं, ठीक है। तो टीबी का आप लोगों ने हमेशा ध्यान में रखना है कि it is a bacterial disorder, ठीक है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है ऑफ the lungs. अब bacteria replace the replace in phagosomes causes causes क्या हैं, माइकोबैक्टीरियम, ये बैक्टीरिया का नाम आपको पता हो। रिस्क फैक्टर्स में एज सच कुछ भी नहीं है, साइन एंड सिम्टम्स में भी कुछ नहीं है। ट्रीटमेंट्स में आप लोगों को ये जो दो ड्रग्स यहाँ पर गिवन है, रिफेम्पिन एंड आइसोनियाज़िड, ये आपको पता हो। समटाइम्स वो क्वेश्चन कर लेता है कि हमारे पास जो है वो ये आपको ड्रग्स या तो स्टेटमेंट में दे देगा, बोलेगा कि ये कौन सी बीमारी के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, या आपसे बोलेगा कि हम लोग टीबी के लिए कौन कौन सी जो है वो लाइक मेडिसिन या ड्रग्स हम लोग कह सकते हैं यूज़ कर सकते हैं, तो वो ये हैं रिफेम्पिन एंड आइसोन आइसो आइसोनियाज़िड। प्रिवेंशन में प्रिवेंशन भी हाँ समटाइम्स आपसे वही भी क्वेश्चन करता है कि बीसीजी वैक्सीनेशन ये हम लोग किसके लिए यूज़ कर रहे होते हैं, तो ये भी हमारे पास ट्यूबरक्लोसिस के लिए यूज़ हो रही होती है, टीबी के लिए यूज़ हो रही होती है, तो ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। मैंने यहाँ पे आप लोगों को बताया कि हमारे पास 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 आप लोगों को सबसे पहले पता हो कि जो टीबी होता है ये <clears throat> Lungs का इन्फेक्शन होता है बेसिकली और ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, ठीक है। कॉजेज़ में माइकोबैक्टीरियम का आप लोगों ने ध्यान में रखना है। उसके बाद जस्ट आप लोगों ने इसकी ट्रीटमेंट्स में दो ड्रग्स हैं वो ध्यान में रखनी है और बीसीजी वैक्सीन का पता हो कि ये हम लोग टीबी पेशेंट्स के लिए जो है वो यूज़ करते हैं, that is it. अब उसके बाद आप लोगों के पास आ जाता है जी lungs के डिसऑर्डर्स, ठीक है। वो तो हम लोगों ने पहले जो पढ़े थे वो Respiratory disorders थे, अब ये lungs के डिसऑर्डर्स हैं। तो हमारे पास इसमें दो तरह के डिसऑर्डर्स हैं, एक को हम लोग एम्फीसीमा कहते हैं और दूसरे को लंग कैंसर कहते हैं। अब एम्फीसीमा क्या है? It is a shortness of breath, यानी कि <clears throat> सांस की कमी या ये वो है breathness, shortness of breath, simple as that, ठीक है। इसको हम लोग एम्फीसीमा कहते हैं। बाकी इसमें साइनोसिस आप लोगों ने जो है वो सर्कुलेशन वाले चैप्टर में पढ़ा है, वो भी इसी में जो है वो इंक्लूडेड होते हैं, ठीक है। Blue tinge to the skin, ठीक है, साइनोसिस का आप लोग एम्फीसीमा के साथ रिलेशन थोड़ा समझ लो। बाकी इसमें रिजल्ट्स में एज सच कोई एम सी क्यू पॉइंट नहीं है और कॉजेज़ में भी नहीं है। जस्ट आप लोगों को ध्यान में रखना है कि शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ को हम लोग एम्फीसीमा कहते हैं और इसमें इसको आप लोग रिलेट कर ले थोड़ा बहुत साइनोसिस के साथ। लंग कैंसर आ जाता है मे भी हमारे पास मोस्टली इसका जो मेन कॉज होता है वो सिगरेट स्मोकिंग होता है। सिम्टम्स कफिंग ये वो this and that, इसमें लाइक कोई एम सी क्यू पॉइंट नहीं है, ठीक है। जस्ट आप लोगों को पता हो कि ये इसके जो मोस्ट ऑफ जो लाइक कॉज है या वो हमारे पास सिगरेट स्मोकिंग ही है, that is it. बाकी इसमें कुछ भी नहीं है। ये थे आप लोगों के पास जो है वो respiratory and lungs disorders. अच्छा, लास्ट पेज ने लिखा है इफेक्ट ऑफ स्मोकिंग, कहता है कि irritation of the trachea plus larynx, reduce the lungs function, lung irritation, increase the risk of the lung infection, coughing and wheezing, permanent change to air sac, simple as that. इसमें कोई एम सी क्यू पॉइंट नहीं है। तो ये था आप लोगों के पास जो है वो डिसऑर्डर्स। अब फ़ौरन से हम लोग जो है वो Homeostasis वाला चैप्टर जो है वो स्टार्ट करते हैं। अब इसमें आप लोगों के पास फर्स्ट ऑफ ऑल आ जाता है आप लोगों का इंट्रोडक्शन, ठीक है। अब इंट्रोडक्शन में आप, आप, आप लोगों को पता है कि हमारे पास एक एनवायरनमेंट होता है, ठीक है, और एक होता है हमारे पास homeostasis होता है। अब एनवायरनमेंट हमारे पास जो है वो दो तरह का एनवायरनमेंट होता है। अगर हम लोग बॉडी के लिहाज से देखें, ठीक है, एक बॉडी के बाहर वाला जो एनवायरनमेंट होता है उसे हम लोग कहते हैं एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, लेकिन इंटरनल जो बॉडी के इनसाइड हो रहा होता है उसे हम लोग कहते हैं इंटरनल एनवायरनमेंट। एक्सटर्नल एनवायरनमेंट कहते हैं organism stimulating various condition, like कभी हीट ज़्यादा होती है, कभी कम होती है, कभी प्रेशर ज़्यादा होता है, कभी कम होता है, ये ये वो कंडीशन है। इंटरनल में tissue live circulating organic liquids called lymph और प्लाज्मा। जस्ट इसमें कोई एम सी क्यू पॉइंट ऐसा नहीं है जो कि मैं आप लोगों को बताऊं, तो हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास जो है वो इसमें है मैकेनिज्म ऑफ homeostasis, ठीक है। मैकेनिज्म ऑफ homeostasis, हमारे पास homeostasis ये फिजिकल कंट्रोल सिस्टम है। क्वेश्चन आ सकता है कि homeostasis is a physical control system, chemical control system, mechanical control system, option D all. तो मैं homeostasis it is a physical control system, तो ये पॉइंट आप लोगों ने लाजमी ध्यान में रखना है। अब मैकेनिज्म में हमारे पास जो है वो <clears throat> सबसे पहले इसके कंपोनेंट्स देख लेते हैं, इसके मैकेनिज्म के। हमारे पास कुछ रिसेप्टर्स होते हैं, कुछ कंट्रोल सिस्टम होता है और इसमें एक अफेक्टर होता है। तीन कंपोनेंट्स हैं इसके homeostasis के। अब जो रिसेप्टर्स होते हैं इनको हम लोग सेंसर्स भी कह सकते हैं। ये सेंस करते हैं, डिटेक्ट करते हैं चेंजेस को। ये फिर उसको क्या कहते हैं, चेंजेस को डिटेक्ट करके कंट्रोल सिस्टम की तरफ तरफ भेज रहे होते हैं। वहाँ पर इंटीग्रेशन होती है डेटा की from the sensors and stored set points. फिर वो अफेक्टर्स की तरफ जाते हैं और अफेक्टर्स जो है वो एक्ट करते हैं आगे से। तो ये तो लाइक सिंपल सी चीज़ें हैं, आप लोगों को खुद भी पता होंगी यकीनन। दूसरा हमारे पास जो चीज़ है उसमें हमारे पास <clears throat> feedback mechanism आता है। अब फीडबैक मैकेनिज्म हमारे पास ये तीन तरह के होते हैं। एक को हम लोग कहते हैं नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म, एक होता है हमारे पास पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म और तीसरा हमारे पास होता है हार्मफुल हार्मफुल फीडबैक मैकेनिज्म। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग देख लेते हैं फॉर नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म। अब नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म इसमें हमारे पास reversal of the direction of the changes, decrease water, hypothalamus वो करता है, पिट्यूटरी लोब वो होता है, वहाँ से एडीएच रिलीज होता है, कलेक्टिंग ट्यूबुल्स में आता है और वो डिस्टल कन्वोल्यूटिंग ट्यूबुल्स में जाता है। सिंपल is that हमारे पास जितनी भी ये लाइक रेगुलेशंस हो रही होती है बॉडी के अंदर, ठीक है, एक चीज़ कम हुई दूसरी ज़्यादा हुई, वो this and that, किसी भी आयंस की बात हुई तो आप लोगों ने आंखें बंद करके कहना कि हमारे पास यार ये नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म हो रहा है, ठीक है, ये जिसमें हमारे पास डायरेक्शंस रिजर्व हो रही हों, ठीक है, डायरेक्शन उलट हो रही हों तो वो नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म है। समटाइम्स आपसे क्वेश्चन करता है पेपर के अंदर कि वाटर की कमी, ये हमारे पास कौन सा फीडबैक मैकेनिज्म है, तो ये हमारे पास नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म है, ठीक है। और एक और पॉइंट आप लोग जहन में रखें कि हमारे पास बॉडी में ज़्यादातर नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म हो रहे होते हैं, पॉजिटिव कम हो रहे होते हैं, तो ये पॉइंट भी आप लोगों ने जहन में रखना है, ठीक है। पहली बात तो ये नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म क्या है, it is the reversal of the direction of the changes. आप लोगों के पास यहाँ पर आप लोगों की बुक में भी कुछ एग्जाम्पल्स होंगी वाटर वगैरह की। आप लोगों ने अगर आ, आगे जाकर हम लोग पढ़ेंगे केमिकल कोऑर्डिनेशन, वहाँ पर भी ये फीडबैक मैकेनिज्म्स आते हैं, वहाँ पर भी कुछ एग्जाम्पल्स मेंशन है, तो वो भी हम लोग देखेंगे। तो एग्जाम्पल्स आप लोगों को लाजमी पता हो। और दूसरी बात ये भी पता हो कि हमारे पास हमारे हमारी बॉडी में ज़्यादातर जो फीडबैक मैकेनिज्म होते हैं वो नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म हो रहे होते हैं। उसके बाद हमारे पास पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म है, एम्पलीफाई करता है बेबीज। अच्छा, आपसे क्वेश्चन समटाइम्स आता है child birth is an example of positive feedback mechanism, negative feedback mechanism. तो हमारे पास चाइल्ड बर्थ ये पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म है, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। हार्मफुल फीडबैक मैकेनिज्म, इसमें हमारे पास फीवर आ जाता है, ठीक है, increase carbon dioxide in the blood, faster breathing. Simple is that जब आप लोगों के पास आप लोगों के इसमें फीवर होता है, high fever up to one thirteen Fahrenheit या उससे भी ज़्यादा, तो वो हमारे पास हार्मफुल पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म होता है, ठीक है। हार्मफुल भी होता है, हार्मफुल क्यों होता है? अब देखो इतना ज़्यादा टेम्परेचर बॉडी राइज कर रही है तो ये तो बंदे के लिए डेंजरस है। और पॉजिटिव किस लिए? क्योंकि हमारे पास बॉडी में डिफरेंट पैथोजेंस आते हैं, इन्फेक्शन हुआ हुआ होता है, तो ये उसके लिए बॉडी एक सेट पॉइंट उसने वो किया होता है, वो चाहती है कि यार मैं टेम्परेचर को राइज करूँ और ये जो लाइक फ्रिजन पार्टिकल है उसकी डेथ हो जाए, तो एक किस्म का ये हार्मफुल भी है और एक पॉजिटिव मैकेनिज्म भी है तो इसलिए इसको हार्मफुल पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म कहते हैं। तो क्वेश्चन कर सकता है कि high fever it is an example of positive feedback negative feedback या हार्मफुल फीडबैक मैकेनिज्म तो it is a harmful feedback mechanism ठीक है? तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए। यहाँ से एम सी क्यू पॉइंट जस्ट यही था। अब उसके बाद हमारे पास जो है वो आस्मो रेगुलेशन आ जाते हैं, ठीक है? Different regulation osmo regulation thermo regulation तो वो देखते हैं। आस्मो रेगुलेशन इससे नेम से इंडिकेट कर रहा है, ये वाटर और आइंस के साथ जो है वो रिलेट करेगा, ठीक है? जब हमारे पास बॉडी जो है वो वाटर और आइंस की कॉन्सेंट्रेशन को मेंटेन करती है तो उसे हम लोग आस्मो रेगुलेशन कहते हैं। समटाइम्स डेफिनेशन भी सिंपल आपसे पूछ सकते हैं तो आप लोगों को डेफिनेशन आनी चाहिए। अब आस्मो रेगुलेटर्स में हमारे पास उसने तीन पार्ट्स में इसको डिवाइड किया हुआ है। कहते हैं कि water and solute relations to cell seventy percent water in the body quantity cell अच्छा इसमें मैं इसमें सच एम सी क्यू पॉइंट नहीं है। मीडियम फॉर द लाइफ हमारे पास कौन सा है? आपसे क्वेश्चन कर सकते हैं। Medium of life option A water option B energy option C sunlight option D ATP तो मीडियम ऑफ़ ऑफ़ लाइफ हमारे पास वाटर है, ठीक है? तो वहाँ पर स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, वो एटीपी को कोई कोई चूज़ कर रहा होता है, कोई क्या कर रहा होता है। तो ये एम सी क्यू पॉइंट है। मैंने आपसे पहले कहा कि समटाइम्स इतने common type of M C Qs आ जाते हैं कि बंदा वहाँ पे पागल हो जाता है कि यार अब मैं क्या ऑप्शन जो है वो चूज़ करूँ। तो मीडियम ऑफ़ लाइफ हमारे पास वाटर है। हालाँकि बहुत अजीब सा लग रहा है, लेकिन ये एम सी क्यू आ सकता है। हमारे पास नेक्स्ट हमारे पास आस्मो रेगुलेशन ठीक है? हमारे पास कुछ आस्मो रेगुलेटर्स होते हैं, कुछ आस्मो कन्फर्मर्स होते हैं। अब आस्मो रेगुलेटर्स जो है, कहते हैं कि different body and different body and external environments solute concentration regulate by energy example land animals most marine vertebrates simple osmo regulators हमारे पास जो है वो, इनका बॉडी इन्वायरमेंट जो है वो डिफरेंट होता है एक्सटर्नल से। एंड एग्जांपल जस्ट आप अच्छा ये एनर्जी को रेगुलेट करते हैं, ठीक है? रेगुलेटर्स हमारे पास जो है वो एनर्जी को रेगुलेट करते हैं, इसके नेम से इंडिकेट हो रहा है। जस्ट एग्जांपल पता हो आपसे क्वेश्चन यहाँ से किस तरह से आएगा। <clears throat> या तो वो आपसे पूछेगा कि अगर बॉडी इन्वायरमेंट डिफरेंट हो आउटर इन्वायरमेंट से तो हमारे पास वो आ, कौन सा एनिमल होता है तो हमारे पास आस्मो रेगुलेटर्स होते हैं। नंबर वन नंबर टू आप लोगों ने एग्जांपल ध्यान में रखनी है कि हमारे पास आपसे क्वेश्चन कर सकते हैं कि लैंड एनिमल्स और most of the marine vertebrates are osmoregulators osmoconformers terrestrial option D none तो वो आप फिर वो हमारे पास जो लैंड एनिमल्स और मोस्ट मेरीन वर्टिब्रेट्स होते हैं ये आस्मो रेगुलेटर्स होते हैं simple as that osmo conformers आ जाते हैं कहते हैं कि body and external environment have same solute concentration देखिए कन्फर्मर्स में हमारे पास सोल्यूट कंसनट्रेशन सेम होती है रेगुलेटर्स में हमने कहा कि इंटरनल और एक्सटर्नल जो हमारे पास सोल्यूट कंसनट्रेशन होती है वो डिफरेंट है। ठीक है एग्जांपल्स एक्वेटिक एनिमल्स जितने अब लाजमी नहीं कि आपसे एग्जांपल्स में वहाँ पर एक्वेटिक एनिमल ही पूछेगा। क्या पता वो एक्वेटिक एनिमल्स कोई उठा कर दे दे, ठीक है? फिर आप लोगों ने वहाँ पर खुद आइडेंटिफाई आइडेंटिफाई करना हो कि यार इसमें एक्वेटिक कौन सा है लैंड वाला कौन सा है मैरीन कौन सा है। तो आप लोगों की बुक में एग्जांपल्स लिखी हुई हैं तो आप लोग वहाँ से देखोगे, ठीक है? जस्ट बुक वाली एग्जांपल्स भी कर लो तो this is more than enough ठीक है?
बाहर से कोई एग्जांपल वो आपको नहीं देगा। <clears throat> उसके बाद हमारे पास osmoregulation animals of different environment आ जाता है, ठीक है। अब इसमें उसने अगेन इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। फर्स्ट हमारे पास आ जाते हैं जी फ्रेश वाटर एनिमल्स, कुछ हमारे पास होता है मैरीन वाटर एनिमल्स और कुछ होते हैं टेरेस्ट्रियल। अब फ्रेश वाटर एनिमल्स कहते हैं कि ऑलमोस्ट ऑल are osmoregulators. अब ये इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैं अपने हम लोगों ने ऊपर ऑस्मो रेगुलेटर्स में कहा कि हमारे पास फ्रेश वाटर एनिमल्स आ जाते हैं उसमें, तो यहाँ पर भी उसने यही लिखा है कि almost all are osmoregulators, passive movement of the water in the body, loss of the salt, produce large amount of diluted urine <clears throat> plus salt from the food plus active transport of the salt from the external dilute medium with the special cells called as a, uh, lonocytes present in the amphibians. अच्छा, जस्ट आप लोगों ने यहाँ पर ये ध्यान में रखना है कि हमारे पास फ्रेश वाटर एनिमल्स होते हैं, आप अपने पास लिखें साथ साथ कि हमारे पास ये आस्मो रेगुलेटर्स होते हैं, नंबर वन। नंबर टू, <clears throat> हमारे पास डाइल्यूटेड यूरिन वो कर रहे होते हैं, ठीक है, प्रोड्यूस कर रहे होते हैं, नंबर टू। नंबर थ्री, इनमें हमारे पास active transport of the salt हो रही है from external dilute medium with the special cells called as lonocytes. अब ये लोनोसाइट्स सिर्फ और सिर्फ एम्फीबियंस में प्रेजेंट होते हैं, ये भी पता हो। आपसे क्वेश्चन कर सकते हैं कि एम्फीबियंस में हमारे पास जो है वो एक्टिव ट्रांसपोर्ट ऑफ साल्ट जो होती है from external dilute medium with the special cells, उसे क्या कहते हैं? तो वो लोनोसाइट्स है। ये तीन पॉइंट्स आप लोगों ने जहन में रखने हैं। दूसरा हमारे पास है जी मैरीन वाटर एनिमल्स। अब क्वेश्चन आ सकता है <clears throat> कि marine water animals are osmoregulators, osmoconformers, both या टेरेस्ट्रियल। तो मैरीन वाटर हमारे पास ये आस्मो रेगुलेटर्स भी हैं और आस्मो कन्फर्मर्स भी हैं, ठीक है। अब कन्फर्मर्स को पहले देख लेते हैं, कहते हैं कार्टिलेजी कार्टिलेजिनियस फिशेस, एग्जांपल्स उसने दिए शार्क्स और ये स्केट, सम साइक्लोस्टोम्स लाइक मैगजाइन। तो ये हमारे पास आस्मो कन्फर्मर्स होते हैं बेसिकली, ठीक है। तो ये आप लोगों को पता हो कि आस्मो, अब मैरीन में भी फर्दर पहली बात है कि मैरीन हमारे पास जो है वो ये आस्मो रेगुलेटर्स भी होते हैं और आस्मो कन्फर्मर्स भी होते हैं। अब फर्दर अब इसमें आस्मो कन्फर्मर्स कौन कौन से हैं, जस्ट आप लोगों ने यहाँ से डेफिनेशन याद करने हैं। आस्मो रेगुलेटर्स में उसने बोनी फिशेस का कहा है, ठीक है, that is it. बाकी ये जितनी चीज़ें उसने लिखी हैं I think M C Q point से इंपॉर्टेंट नहीं है, जस्ट आप लोगों को इनका एग्जांपल्स याद हो। Bony fishes are osmoregulators, sometimes ये बोनी का ही पूछ लेते हैं मोस्टली, ठीक है। बाकी कहता है कि drink sea water results excess salt in the body. इसमें लाइक एमसीक्यू पॉइंट इसमें जस्ट यही है। uh, कि हमारे पास जो बोनी फिशेज होती हैं वो आस्मो रेगुलेटर्स होती हैं और एक एम सी क्यू पॉइंट मैंने और देखा है। ये मैंने आपको उसमें भी दिया था प्रैक्टिस टेस्ट में भी दिया था। कहता है कि हमारे पास some fishes have special salt secreting the glands in which sorry in walls of rectum rectal gland तो <clears throat> ये रेक्टम का आपको पता होना चाहिए, ठीक है? ये हमारे पास जो है वो सॉल्ट सिक्रीटिंग ग्लैंड होता है, ठीक है? और that is it rectum का पता हो <clears throat> और बोनी फिशेस का पता हो कि हमारे पास आस्मो रेगुलेटर्स होती हैं that is it अब अच्छा जो तीसरी कैटेगरी है वो हमारे पास टेरेस्ट्रियल एनिमल्स की। यहाँ से आप लोग जस्ट दो चीज़ें ध्यान में रखो कि इसमें बहुत सारा एक्सेस वाटर लॉस हो जाता है। एग्जाम्पल्स आपको पता हो कि हमारे पास कैंगरू रैट आता है और इनवर्टिब्रेट्स में हमारे पास आर्थ्रोपोड आ जाते हैं। वर्टिब्रेट्स में हमारे पास रेप्टाइल्स बर्ड्स एंड मैमल ये तीनों आ जाते हैं, ठीक है? तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए कि टेरेस्ट्रियल एनिमल ये हैं। एनहाइड्रोबायोसिस क्या होता है? एनहाइड्रोबायोसिस का पता हुआ कि हमारे पास मेटाबॉलिक एंड बिहेवियर अडॉप्टेशन है, ठीक है? An mean without hydro mean water and biosis mean उसको लाइक वो मेंटेन कर रहे होते हैं। तो ये आप लोगों की सिंपल डेफिनेशन है जो कि एफ़ एस सी में आप लोगों ने देखी होगी। आप लोग इसको कोशिश करें कि बुक से देख लो एनहाइड्रोबायोसिस की डेफिनेशन को, ठीक है? आ, बाकी इसमें ऐसा और कुछ भी नहीं है। एग्जाम्पल्स लाजमी देखनी है टेरेस्ट्रियल की एंड बाकी इसमें कुछ नहीं है। अच्छा नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है जी इसमें <clears throat> आप लोगों के पास एक्सक्रीशन का टॉपिक। अब एक्सक्रीशन हमारे पास क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर हमारे पास ये metabolism of sugar lipids proteins. अच्छा जी, जब हमारे पास metabolism of sugar lipids and proteins हो रही होती है तो उस वक्त हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर रिलीज़ होते हैं। लेकिन जब हमारे पास मेटाबॉलिज्म ऑफ प्रोटीन्स और न्यूक्लिक एसिड हो रही होती है तब हमारे पास नाइट्रोजन वेस्टेज जो है वो सिक्रीट हो रहे होते हैं। और जब हमारे पास मेटाबॉलिज्म ऑफ अमोनिया होती है तो उस वक्त हमारे प्राइमरी नाइट्रोजन वेस्ट में हमारे पास बन रहे होते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है? ये आपके एम सी क्यूज़ में आ सकते हैं कि जब हमारे पास न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन्स की मेटाबॉलिज्म होती है तो हमारे पास क्या चीज़ एक्सक्रीट होती है, ठीक है? यहाँ पर ये तीन पॉइंट्स हैं, उस आप लोगों ने ये लाजमी देखने हैं, ठीक है? फिर कह रहा हूँ ये तीन पॉइंट्स हैं, इनको लाजमी देखने हैं। समटाइम्स ये भी एग्ज़ाम में आ जाते हैं कि अगर हमारे पास उसकी अमोनिया की वो हो रही है मेटाबॉलिज्म तो हमारे पास प्राइमरी नाइट्रोजन वेस्ट जो है वो ये एक्सक्रीट होगा। अब हमारे पास नेक्स्ट कुछ एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स हैं like ammonia, urea and uric acid, ठीक है? ये वही कॉमन कॉमन चीज़ें हैं जो आप लोग एफएससी लेवल पर पढ़ के आए हो। अब यहाँ से फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग इनको कंबाइंड देखेंगे, टॉक्सिसिटी की बात करेंगे, टॉक्सिक नेचर की बात करेंगे। थोड़ा जूम कर लेता हूँ।
अमोनिया हमारे पास ज़्यादा टॉक्सिक होता है, उसके बाद यूरिया हमारे पास आ, होता है उस टॉक्सिक। तीसरे नंबर पर जो सबसे लेस टॉक्सिक होता है वो यूरिक एसिड होता है। समटाइम्स एमसीक्यू में ये क्वेश्चन आता है कि which one of the following excretory product is more toxic या लेस टॉक्सिक, तो मोर आया तो अमोनिया होगा, लेस आया तो यूरिक एसिड होगा। ये ट्रेंड आप अपने अपने पास लिख लें कि टॉक्सिसिटी हमारे पास ammonia is more toxic than urea and urea is more toxic than uric acid. और यूरिया का आप लोग ये भी ध्यान में रखें कि it is हमारे पास जो है वो one lakh time less toxic than ammonia, ठीक है। ये आप लोगों का एक पॉइंट हो गया। सोलबिलिटी की बात करते हैं, कहते हैं कि एक ग्राम ऑफ नाइट्रोजन को एक्सक्रीट करने के लिए हमें 500 millilitre of water required होता है, ठीक है। एक ग्राम ऑफ नाइट्रोजन को जो है वो एक्सक्रीट करने के लिए 500 milligram of water required होता है। यूरिया के लिए एक ग्राम ऑफ जो है वो nitrogen in the form of urea को वो रिमूव करने के लिए हमें 50 millilitre of water required होता है, 50 मिलीलीटर। और हमारे पास यूरिक एसिड जो सबसे लेस टॉक्सिक है उसमें जस्ट हमारे पास एक ग्राम को रिमूव करने के लिए सिर्फ एक ग्राम वाटर रिक्वायर्ड होता है। मोस्टली ये बर्ड्स में हो रहा होता है, वो आगे जाकर हम लोग देखते हैं। अब कंडीशंस का कहता है हमारे पास वो एनिमल्स जो अमोनिया एक्सक्रीट कर रहे होते हैं उसको हम लोग एमोनोटैलिक कहते हैं, ठीक है। जो यूरिया एक्सक्रीट कर रहे होते हैं उसको हम लोग यूरियोटैलिक कहते हैं, और जो यूरिक एसिड एक्सक्रीट कर रहे होते हैं उसको हम लोग यूरिकोटैलिक कहते हैं, यूरिकोटाइल या यूरिकोटैलिक। अब नीचे कुछ एग्जाम्पल्स हैं, एग्जाम्पल्स इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर आप मुझसे पूछो कि यहाँ से क्या चाहिए तो एग्जाम्पल्स हैं, क्योंकि वो आपसे <clears throat> direct question नहीं पूछेगा, वो आपसे बोलेगा कि एग लेइंग वर्टिब्रेट्स जो होते हैं, एग लेइंग वर्टिब्रेट्स वो एमोनोटैलिक होते हैं, यूरियाटैलिक होते हैं या यूरिकोटैलिक होते हैं। तो अगर ये आप लोग नीचे एग्जांपल्स में देखें, <clears throat> हमारे पास जो फिशेज होती हैं, प्रोटोजोआज होते हैं, स्पंजी, सोलेंट्रेट्स, इकाइनोडर्मेट्स, ये हमारे पास एमोनोटैलिक होते हैं, ठीक है, अमोनिया एक्सक्रीट करते हैं। मैरीन टेरेस्ट्रियल जितने भी हैं, अब मैरीन टेरेस्ट्रियल कौन कौन से हैं ये आप लोगों ने खुद आइडेंटिफाई करना होगा अगर वो आप लोगों को एमसीक्यू में देता है तो। वो हमारे पास यूरिया एक्सक्रीट करते हैं, ठीक है। और हमारे पास जो टेरेस्ट्रियल एग लेइंग वर्टिब्रेट्स होते हैं, जिस तरह हैन हो गई या अगर मैं बोलूँ तो ये बर्ड्स वगैरह हो गए, तो वो हमारे पास यूरिकोटैलिक होते हैं, वो यूरिक एसिड एक्सक्रीट कर रहे होते हैं। That is it. यहाँ से और कोई भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू पॉइंट नहीं है, यही इंपॉर्टेंट एमसीक्यू पॉइंट्स है जो कि मैंने आपको बता दिए। उसके बाद हमारे पास आ जाता है ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम, ठीक है, वो देख लेते हैं। <clears throat> अच्छा इसमें हमारे पास स्किन होती है, लंग्स, लिवर एंड किडनी, ये हमारे पास में कंपोनेंट्स होते हैं। किडनी को देखते हैं, ये dark slightly flattened bean shaped organ होता है। <clears throat> ये आपसे नहीं पूछेगा कि हमारे पास उसकी आप शेप बता दो, लेकिन आपको इसका लेंथ, विड्थ और वेट का पता हो। ट्वेल्व सेंटीमीटर लॉन्ग होता है, सिक्स सेंटीमीटर वाइड होता है और फोर सेंटीमीटर थिक होता है। ये पता हो ये तीनों वैल्यूज़, प्लस इसका वन फिफ्टी ग्राम्स वेट होता है। आपको मैंने एमसीक्यू में भी दिया था कि weight of kidney practice test था, I think practice test number one था ये टू था, उसमें मैंने आपसे पूछा था कि वेट ऑफ किडनी कितना है, तो वो वन फिफ्टी ग्राम्स है। उसके बाद कहता है कि just below the diaphragm between last thoracic vertebra and third lumbar vertebra, तो ये उसकी लोकेशन है, लाजमी पता हो, एमसीक्यू में पूछ सकता है, ठीक है। Upper part of the kidney parallelly protected by the eleventh and twelfth rib. Question कर सकता है कि हमारे पास जो किडनी का अपर पार्ट होता है उसको कौन प्रोटेक्ट करता है, तो उसको eleventh and twelfth rib protect कर रही होती है। राइट किडनी हमारे पास लिटिल लोअर होती है, ठीक है, ये पता हो राइट वाली लोअर, क्योंकि लिवर का लोब आया होता है तो वो इसलिए थोड़ी लोअर होती है, राइट वाली लोअर होती है, ठीक है। अब कहता है कि हाइलस ये this and that cortex part and इसमें कोई एमसीक्यू पॉइंट नहीं है। जस्ट आप लोगों ने इसका ध्यान में रखना है कि हमारे पास इसमें ये ट्वेंटी ट्वेल्व सेंटीमीटर लॉन्ग होती है, सिक्स सेंटीमीटर विड्थ होती है और थिक ये फोर मीटर होती है, सॉरी फोर सेंटीमीटर। अब वेट यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, वेट उसने बताया है वन ग्राम्स, इसका sorry one fifty grams weight होता है। अब ये जो उसने वन फिफ्टी बताया ना, ये सिर्फ उसने एक किडनी का बताया है। अगर एग्जाम में वो आपसे ईच सिंगल किडनी का पूछता है या ईच किडनी का पूछता है तो हमारे पास वो वन फिफ्टी ग्राम्स होगा, लेकिन अगर वो दोनों की बात करते हैं तो one fifty plus one fifty is equal to one third sorry three hundred. तो आप लोग बोलोगे कि हमारे पास टोटल वेट जो होगा दोनों किडनीज का वो थ्री हंड्रेड ग्राम्स होगा। तो ये पॉइंट भी आप लोगों ने ध्यान में रखना है। फिर स्टूडेंट्स जो है वो उस वक्त वन फिफ्टी चूज़ करके आते हैं, फिर बाद में जिस वक्त मार्क्स कम आते हैं, एक्सपेक्टेशन से कम आते हैं, तो फिर वो ब्लेम कर रहे होते हैं। हालांकि इस तरह की बात नहीं होती, असल में वो आपसे जो जितने भी कंपेटिटिव एग्जाम्स होते हैं उसमें वो आपसे आपके साथ वो ट्रिक्स खेलते हैं, ठीक है, आपको कंफ्यूज करते हैं। स्टूडेंट जिस ऑप्शन का सोच रहा था कि यार ये ऑप्शन हो सकता है, समटाइम्स वो ऑप्शन नहीं होता, ठीक है। तो इस चीज़ पर आप लोगों ने बहुत ज़्यादा कोशिश कर ध्यान देना है। यहाँ पर आप लोगों ने जो दूसरी चीज़ ध्यान में रखनी है वो ये है कि हमारे पास जो है वो ये डायफ्राम के बिलो होती है और लास्ट जो थोरेसिक वर्टिब्रा होता है और थर्ड लंबर वर्टिब्रा होता है, इनके इन बिटवीन जो है वो लाई कर रही होती है। और इसका जो अपर पार्ट होता है किडनी का, उस वो हमारे पास अलेवंथ एंड ट्वेल्थ रिब उसको प्रोटेक्ट कर रही होती है। That is it. और राइट किडनी हमारे पास ये लिटिल लोअर होती है। क्यों लोअर होती है वो आपसे पूछ सकता है कि आप लोग बोलोगे कि हमारे पास जो लिवर का लोब लिवर होता है उसका एक लोब आया होता है इधर, उस वजह से। तो आप लोगों ने ये तीन चार पॉइंट्स अपने जहन में रखने हैं। अब नेक्स्ट हमारे पास यूरिटर्स आ जाते हैं किडनीज़ के बाद। अब यूरिटर्स में आप लोगों को पता हो ये 28 सेंटीमीटर लॉन्ग होते हैं, नैरो मस्कुलर ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स होते हैं, rise from the hilus, run backward along the dorsal body.
wall and open on the dorsal wall of the urinary bladder ठीक है जस्ट आपको पता हो कि ये ट्वेंटी एट सेंटीमीटर लॉन्ग होते हैं, ठीक है। और यहाँ से जो डॉर्सल डॉर्सल उसने किया है ना, ये वाली स्टेटमेंट आप लोगों ने देख ली कि ये डॉर्सल साइड पर होते हैं। यूरिनरी ब्लेडर जाते हैं, ये पियर शेप्ड होते हैं in the pelvic region of the आपसे क्वेश्चन कर सकते हैं pear shaped sacs in the human excretory system तो यूरिनरी ब्लेडर्स होते हैं, ठीक है। इनका ये कहता है कि ज़ीरो पॉइंट फाइव से एक लीटर ऑफ़ तक यूरिन स्टोर कर सकते हैं। इसमें पास स्पिंस्टर्स होते हैं, वो रिलैक्स करते हैं, जिस वक्त स्पिंस्टर्स होते हैं स्पिंस्टर्स वो जिस वक्त रिलैक्स करते हैं तो हमारे पास यूरिन जो है वो urine comes micturition act of emptying the bladder अब क्वेश्चन आता है sometimes act of emptying the bladder is called तो मैचुरेशन होता है। I think जहाँ तक मुझे याद है, हमारी मरतबा उसने मैचुरेशन का दिया हुआ था कि act of emptying the bladder is called तो मैचुरेशन होता है। ठीक है? Act of emptying the bladder is called micturition urethra आ जाता है neck of the urinary bladder is exterior length उसने दी है फीमेल्स में two to three centimetre long होता है ओनली फॉर यूरिन और मेल्स में हमारे पास जो है वो ये ट्वेंटी सेंटीमीटर लॉन्ग होता है, ये यूरिन और स्पर्म्स दोनों के लिए होता है, ठीक है? एंड पाइनस यूरिनोजेनिटल अच्छा इसमें जस्ट आप लोग जस्ट ये ध्यान में रखो किडनी का तो मैंने आपको बता दिया है यूरिटर्स में ट्वेंटी एट सेंटीमीटर लॉन्ग होती हैं और ये जो हमारे पास डॉर्सल बॉडी और ये वो डॉर्सल <clears throat> वाला यूरिनरी ब्लेडर की बात हुई है, ये आपको याद हो कि डॉर्सल साइड पे होता है। बस that is it urinary bladder में से आपको जस्ट ये चीज़ याद हो कि पियर शेप्ड होता है, ये हमारे पास 0.5 टू 1 लीटर तक यूरिन स्टोर कर सकता है। इसमें हमारे पास स्पिंस्टर्स होते हैं जो रिलैक्स करते हैं तो यूरिन हमारे पास आती है। मैचुरेशन क्या है? Act of amplifying act of emptying emptying the bladder is called micturition urethra क्या है? ये हमारे पास जस्ट आपको लेंथ पता हो फीमेल्स में टू टू थ्री सेंटीमीटर होती है और ये सिर्फ यूरिन के लिए होती है। मेल्स में हमारे पास ये ट्वेंटी सेंटीमीटर लॉन्ग होती है और ये यूरिन के साथ साथ स्पर्म फ्लूइड के लिए भी ये ही जो है वो यूरिथ्रा ये हमारे पास होती है। ये था आप लोगों के पास एक्सक्रीटरी ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम। अब हम लोग ने यहाँ पर किडनी पढ़ा। <coughs> तो किडनी में हमारे पास जो सॉरी किडनी में हमारे पास जो है वो उसके जो स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट है वो है हमारे पास नेफ्रॉन्स। तो अब हम लोग नेफ्रॉन्स की तरफ जाते हैं, ठीक है। अब नेफ्रॉन में फर्स्ट ऑफ ऑल उसके पार्ट्स को देखते हैं, फिर उसकी टाइप्स को देखते हैं। अब यार यहाँ पर मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ। अब ये चीज़ तो आपको पता है कि nephron are the structural and functional unit of kidney, ठीक है। और न्यूरॉन्स क्या है, वो structural and functional unit है नर्वस सिस्टम के। अच्छा समटाइम्स क्वेश्चन आता है, वो आपसे स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट दोनों का दोनों का नहीं पूछते, आपसे समटाइम्स क्वेश्चन आता है कि यार फंक सिर्फ सिर्फ फंक्शनल का पूछा होता है, what is the functional unit of kidney, तो वो भी नेफ्रॉन ही होगा। स्टूडेंट्स को उस वक्त कंफ्यूज हो जाते हैं, वो कहते हैं यार ये तो इसके साथ स्ट्रक्चरल लिखा नहीं है, या उस वक्त लाइक उस वक्त असल में सोशल प्रेशर इतना ज़्यादा होता है कि बंदे को कुछ समझ नहीं आ रही होती। तो ये स्ट्रक्चरल यूनिट के साथ साथ ये फंक्शनल यूनिट भी है।
अब नेफ्रॉन के पार्ट्स की बात करते हैं, दो पार्ट्स को फर्स्ट ऑफ ऑल हमने डिफाइन किया, एक हमारे पास रीनल कार्पसल्स है और रीनल ट्यूब्यूल्स है। अब रीनल कार्पसल्स में हमारे पास क्या होता है कि ग्लोमेरुलस होता है, capillary tuft receive the efferent arterioles help in filtration. Just simple, इसमें ऐसा कोई एमसीक्यू पॉइंट नहीं है, ठीक है। बोमन कैप्सूल आ जाता है, Bowman it is a C shape, sorry cup shaped enclose glomerulus, podocytes होते हैं, ठीक, ग्लोमेरुलस इसमें सॉरी बोमन कैप्सूल में हमारे पास पोडोसाइट्स होते हैं, ठीक है। इनका आपको पता हो capillary endothelium and gap in the podocytes helps in the filtration large, पर इसमें लाइक एमसीक्यू पॉइंट नहीं है, जस्ट आप लोगों को इसका स्ट्रक्चर पता हो। आपको दूसरी बात ये किडनी की डायग्राम जो है उसकी लेबलिंग पता हो, लाइक कौन कौन से पार्ट्स हैं, और नेफ्रॉन की भी आप लोगों को कम से कम लेबलिंग पता हो। समटाइम्स वो आपको हो सकता है कि एमसीक्यू में आपको किडनी की डायग्राम दे दे और उसमें किसी एक पार्ट को मार्क कर दे एक्स, और आपसे बोले कि इस एक्स को मार्क, इस एक्स को लेबल करो या इस पार्ट को, किसी स्पेसिफिक पार्ट को लेबल करो, फिर आपको वहाँ पर लेबलिंग करनी आती हो, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चंस भी आते हैं। अब यहाँ पर कोई एमसीक्यू पॉइंट नहीं है जो आपसे वो डायरेक्टली पूछे, ठीक है। जस्ट आप लोग इसको एक मरतबा रीड कर लो, ठीक है। रीनल कार्पसल्स को, अब रीनल ट्यूब्यूल्स क्या है, इसमें हमारे पास जो है वो फर्दर चार पार्ट्स हैं, ठीक है। Proximal convoluted tubules, loop of Henle, distal convoluted tubule and collecting duct. अब रीनल कार्पसल्स में तो ऐसा कोई एमसीक्यू पॉइंट नहीं था, लेकिन जो आप लोगों के पास जो रीनल ट्यूब्यूल्स हैं यहाँ पर एमसीक्यू पॉइंट्स बहुत ज़्यादा हैं, तो आप लोग पेन अपने हाथ में पकड़ लो। अब पहला एमसीक्यू है, यहाँ से इस तरह से आ सकता है कि आप लोगों से सीक्वेंस भी पूछ सकता है कि हमारे पास सीक्वेंस बताओ, तो हमेशा ध्यान में रखो कि हमारे पास सबसे पहले प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल आता है, उसके बाद लूप ऑफ हेनले आता है, लूप ऑफ हेनले के बाद आप लोगों के पास डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल आता है, और डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल के बाद आप लोगों के पास आता है collecting ducts. That is it, ठीक है। ये पॉइंट भी आप लोगों को पता हो। अब जो प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल होता है ये हमारे पास it is the longest part of nephron. अगर आप लोगों को प्रैक्टिस टेस्ट याद हो तो ये मैंने वहाँ पर भी क्वेश्चन किया था कि which one of the following is the longest part of nephron, तो वो प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल था। It is lined by the epithelial cells having the brush border compounds of the microvilli, जो कि सरफेस एरिया को इंक्रीज कर रहे होते हैं। ये जहन में रखने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट आपको ये भी पता हो कि it is the longest part of nephron, तो ये भी मोर देन इनफ है, तो <clears throat> ये एमसीक्यू आ सकता है। दूसरे हमारे पास loop of Henle U shaped होता है, prominent in the juxtamedullary nephron. आपसे क्वेश्चन कर सकता है कि which one of the following part of nephron is is prominent in the juxtamedullary nephron, तो वो आप लोगों के पास होता है लूप ऑफ हेनले, ठीक है। तो लूप ऑफ हेनले का आपको पता होना चाहिए कि it is prominent in juxtamedullary nephron.
अब जक्स्टा मेडुलर नेफ्रॉन में जक्स्टा मेडुलर नेफ्रॉन में हमारे पास लूप ऑफ हेनले होता है। अब इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, वो हम लोग जब इसकी टाइप्स पढ़ेंगे नेफ्रॉन की तो ये वहाँ पर मैं आपको बताऊँगा कि ये जक्स्टा मेडुलर नेफ्रॉन में जो लूप ऑफ हेनले होता है तो इसका क्या फंक्शन है या इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। नेक्स्ट हमारे पास distal convoluted tubule, it is a more distal part of nephron, नाम से इंडिकेट कर रहा है, तो ये भी आप लोग ध्यान में रख लें। समटाइम्स क्वेश्चन कर सकता है कि which one of the following is a most distal part of nephron, तो वहाँ पर हो सकता है कि वो आपको कंप्लीट नेम्स ना दे, सिर्फ डी सी टी लिख दे या आप लोगों को पी सी टी लिख ले, फिर वहाँ पर स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को पता हो कि हमारे पास जो डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल होता है ये हमारे पास मोर या मोस्ट डिस्टल पार्ट होता है नेफ्रॉन का। Collecting ducts first part of collecting tubules होता है, इसमें भी कोई एमसीक्यू पॉइंट नहीं है। अच्छा, यहाँ पर इन्होंने एक चीज़ मिस की है कि हमारे पास जो साल्ट्स होते हैं और ये न्यूट्रिएंट्स होता है ये ज़्यादातर रीअब्जॉर्ब के थ्रू होते हैं, वो चीज़ उन्होंने मेंशन नहीं की। तो हमारे पास जो है वो प्रोक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में मोस्ट ऑफ the salts या सोडियम क्लोराइड वगैरह ये चीज़ें एब्जॉर्ब हो रही होती हैं, न्यूट्रिएंट्स वगैरह, ठीक है। तो आप लोगों को पता हो कि most of the N A C L और बाकी चीज़ें हमारे पास प्रोक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में एब्जॉर्ब हो रही होती हैं। यहाँ पर हमारे पास माइक्रोविलाइज होते हैं, सरफेस एरिया ज़्यादा होता है, तो यहाँ पर वो एब्जॉर्ब हो रहे होते हैं। ये क्वेश्चन आ सकता है। और मैंने आपको ये आप लोगों का एक प्रैक्टिस टेस्ट था, I think practice test number two था या टू था या वन था, उसमें मैंने ये दिया था। अब हमारे पास दूसरी जो हमारे पास इसमें चीज़ है वो है टाइप्स ऑफ नेफ्रॉन। अब टाइप्स हमारे पास दो टाइप्स हैं इसकी, एक को हम लोग कॉर्टिकल नेफ्रॉन कहते हैं और दूसरा हमारे पास जक्स्टा मेडुलर नेफ्रॉन होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग कॉर्टिकल नेफ्रॉन को देख लेते हैं, कहते हैं renal corpuscles in superficial renal cortex, short loop of Henle होता है एंड अच्छा एक चीज़ ध्यान में रखें, पहली बात ये बिल्कुल जो लास्ट वाला पॉइंट है ये देख लें, कहता है कि normal conditions deal with the control of blood volume, ठीक है, ये ब्लड वॉल्यूम के साथ जो है वो डील कर रहा होता है कॉर्टिकल नेफ्रॉन, ये पॉइंट आपके जहन में हो। अब दूसरी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप लोगों को पता हो कि seventy to eighty percent of nephron जो होता है ये कॉर्टिकल नेफ्रॉन होते हैं। ये भी मैंने आपको आप लोगों के किसी एक प्रैक्टिस टेस्ट में दिया था। ये जो प्रैक्टिस टेस्ट मैंने आपसे लिए थे ना, इसमें मैंने तकरीबन कोशिश की थी कि मैं आप लोगों का हर एक पॉइंट क्लियर कर लूँ। अभी तक मैंने चार फुल कोर्स में से प्रैक्टिस टेस्ट अरेंज किए हैं, पाँचवा और छठा भी आएगा इंशाल्लाह। तो लाइक हर एक पॉइंट मैंने हर एक टेस्ट में क्लियर कर दिए हैं। कुछ पॉइंट्स मैंने आप लोगों के एक टेस्ट में लिए थे, कुछ पॉइंट्स फिर दूसरे में, तीसरे में। तो लाइक अगर आप उन टेस्ट को भी सॉल्व करते हैं तो वो मोर देन इनफ होता है, ठीक है। आप लोगों की प्रिपरेशन वहाँ से देखिए, आप लोग जिसने टेस्ट वो अटैम्प्ट किए थे उसको अब समझ आ रही होगी कि यार ये तो वही कॉमन चीज़ है जो कि उस वक्त हमें नहीं पता थी और अभी उनको पता चल रही होंगी और वो उनके दिमाग में भी बैठ रही होंगी, ठीक है। तो ये उनके लिए एक प्लस पॉइंट हो गया। अगर आप लोगों ने भी जो सॉल्व नहीं किया तो आप लोग जो है वो अभी तो सॉल्व करने का वक्त नहीं है, आप लोग जस्ट वीडियोज़ एक्सप्लेनेशन भी उनकी देख लो तो वो भी मोर देन इनफ होंगी।
अच्छा यहाँ पर कार्टिकल नेफ्रॉन ये सेवेंटी टू एटी परसेंट होते हैं। इनमें हमारे पास जो लूप ऑफ हेनले होता है वो शॉर्ट लूप ऑफ हेनले होता है, ठीक है। अब ये seventy to eighty percent of nephron ये आपको पता हो, ठीक है। आपसे अब लाजमी नहीं है कि वो यही क्वेश्चन पूछेगा seventy to eighty percent of nephron हमारे पास कॉर्टिकल नेफ्रॉन होते हैं। क्वेश्चन कर सकता है कि most of the nephrons are cortical, juxtamedullary, both none. तो most of means seventy to eighty percent कौन से हैं, वो तो कॉर्टिकल है, तो आप लोग बोलोगे cortical nephrons are most of nephrons in kidney, ठीक है। लाजमी नहीं कि आपको seventy to eighty percent they, sometimes दे भी सकता है, समटाइम्स कंफ्यूज करने के लिए नहीं भी दे सकता, वो यहाँ पर मोस्ट ऑफ द लफ्ज़ भी यूज़ कर सकता है। दूसरा हमारे पास जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन कहता है कि हमारे पास renal corpuscles close to the junction of the cortex and medulla. इसमें हमारे पास लूप ऑफ हेनले होता है, लॉन्ग लूप ऑफ हेनले होता है। इसमें हमने बात की थी कॉर्टिकल में शॉर्ट लूप ऑफ हेनले होता है, जक्स्टा में हमारे पास लॉन्ग लूप ऑफ हेनले होता है। ये twenty to thirty percent contribute कर रहे होते हैं, लाइक कम होते हैं, लेकिन लेकिन ये इंपॉर्टेंट होते हैं। मैंने आपसे कहा था ऊपर भी जिस वक्त हम लूप ऑफ हेनले पढ़ रहे थे वहाँ पर मैंने लिखा था कि हमारे पास ये जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन में मोस्टली होते हैं ज़्यादातर। मैंने आपसे कहा था कि वहाँ पर जाके मैं आपको इनकी इंपॉर्टेंस बताऊँगा, तो इंपॉर्टेंस इनकी यही है कि यहाँ पर हमारे पास जो है वो ज़्यादा हमारे पास जो है वो फंक्शनल होता है या ज़्यादा हमारे पास यूरिन स्टोर हो सकती है as compare to cortical nephron, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर लॉन्ग, क्योंकि इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि हमारे पास यहाँ पर लूप ऑफ हेनले लॉन्ग है, कॉर्टिकल ज़्यादा है लेकिन उसमें लूप ऑफ हेनले शॉर्ट है, इसलिए वो लेस इंपॉर्टेंट है। जस्ट ये तीन चार पॉइंट्स थे जो कि आप लोगों को लाजमी यहाँ से पता होने चाहिए। अब नेक्स्ट हम लोग जो है वो इसमें homeostasis में हम लोग जाते हैं जी ब्लड सप्लाई ऑफ किडनी की तरफ, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे पास आ जाते हैं ब्लड सप्लाई ऑफ किडनी। अब रीनल आर्टरीज होती हैं, ठीक है। ये एफरेंट आर्ट्रियोल से ईफरेंट आर्ट्रियोल्स में, उसके बाद पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज में, वेजा रेक्टा से रन एंटी पैरेलल। ये सीक्वेंस आप लोग जस्ट जहन में रख लो, this is more than enough, बाकी इसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है। रीनल आर्टरी हमारे पास जो है वो किडनी को सप्लाई कर रही होती है ब्लड, फिर आगे वो कहाँ से कहाँ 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 से होकर जाता है वो ब्लड, तो ये वो उसने फ्लो चार्ट सब चार्ट से दिया हुआ है, तो ये आप लोगों ने देख लेना है। नेक्स्ट हमारे पास excretory system of the nephron, कहते हैं कि फंक्शन ऑफ द नेफ्रॉन हमारे पास क्या होते हैं, filtration, removal of the waste and urine formation. Question कर सकता है कि all of the followings are the functions of nephron except, तो हमारे पास filtration, removal of the waste and urine formation, it is the function of nephron. Question आ सकता है कि यूरिन, एक और दूसरा क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि urine formation is the function of nephron, kidney. तो किडनी में क्या है, किडनी तो जस्ट एक स्ट्रक्चर है, उसमें फंक्शनल और स्ट्रक्चरल यूनिट तो हमारे पास फंक्शनल यूनिट तो नेफ्रॉन है, तो नेफ्रॉन हमारे पास हेल्प कर होता है यूरिन फॉर्मेशन में, ये आपको पता होना चाहिए।
अब इसको फर्दर उसने जो है वो <clears throat> तीन पार्ट्स में डिवाइड किया। बेसिकली ये प्रोसेस है यूरिन फॉर्मेशन का। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास अल्ट्रा फिल्ट्रेशन होती है, जैसे सिंपल हमारे पास है इसमें यही होता है कि हमारे पास जो ट्वेंटी परसेंट ऑफ प्लाज्मा होता है वो फिल्टर हो जाता है to the Bowman capsule. That is it. आप लोगों ने इसमें और कुछ भी नहीं याद रखना। कहते हैं कि efferent efferent diameter half to the afferent afferent. अच्छा, ये भी आप लोग ध्यान में रखें कि हमारे पास जो ईफेरेंट आर्ट्रियोल्स होते हैं उसका डायमीटर हाफ होता है एफेरेंट से, एफेरेंट का डायमीटर ज़्यादा है, ठीक है, और ईफेरेंट का उसके हाफ है, ये भी पता हो क्वेश्चन कर सकता है, ठीक है। एक पॉइंट हो गया। दूसरा point, twenty percent of the plasma filtrates into the Bowman's capsule. आपसे क्वेश्चन कर सकते हैं कि कितने परसेंट प्लाज्मा हमारे पास बोमन कैप्सूल में फिल्ट्रेट होता है, तो वो ट्वेंटी परसेंट होता है। नेक्स्ट कहते हैं कि filtrate has to cross the endothelium of the glomerular capillary basement membrane capillary endothelium. अच्छा, जस्ट आप लोगों ने जस्ट यही दो ध्यान में रखा है कि हमारे पास ई फेरेंट का डायमीटर हाफ होता है ए फेरेंट से और ट्वेंटी परसेंट तो प्लाज्मा फिल्टर करता है बोमेन्स कैप्सूल के अंदर। That is it. दूसरे हमारे पास selectively reabsorption one twenty millilitre of the glomerulus filtration per minute, ये आपको पता हो। One eighty litre of the glomerulus filtrate per day, ठीक है, पर पर मिनट भी पता हो, पर डे भी पता हो। देखें proximal convoluted tubule eighty percent reabsorption हमारे पास किधर होती है, आ, वो प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल के अंदर होती है, ठीक है। आ, ये जितने भी उसने आगे से दिए हुए हैं जी चीज़ें ये बताओ। अब देखें मैंने आपसे वहाँ पर भी कहा था कि उन्होंने प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल्स में कुछ चीज़ें जो है वो मेंशन नहीं की, तो यहाँ पर उन्होंने मेंशन की है। देखें एटी परसेंट रिअब्जॉर्प्शन किधर होती है, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल में। मैंने आपसे क्वेश्चन किया था क्योंकि वहाँ पर माइक्रोविलाइज होते हैं, मैंने आपसे उस वक्त भी कहा था कि यहाँ पर ज़्यादातर रीअब्जॉर्प्शन होती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, लॉन्गेस्ट पार्ट भी है, ठीक है। <clears throat> और आप लोगों को मैं फिर अगर याद करवाऊँ तो मैंने आपसे जो आप लोगों का टेस्ट था वहाँ पर ये क्वेश्चन किया था कि most of the N A C L and water are reabsorbed in, तो प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल में रीअब्जॉर्ब्ड होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए। अच्छा, यहाँ से मुझसे एक गलती हुई है, गलती ये हुई है कि मैंने आप लोगों को जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन में यह बताया कि यहाँ पर यूरिन ज़्यादा स्टोर होती है, यूरिन ज़्यादा स्टोर नहीं होती, यहाँ पर रीअब्जॉर्प्शन ज़्यादा होती है, ठीक है। तो वो मेरी मिस्टेक थी, तो आप लोग इसको करेक्ट कर लें, ठीक है। यूरिन नहीं, यहाँ पर रीअब्जॉर्प्शन ज़्यादा होती है। क्यों रीअब्जॉर्प्शन ज़्यादा होती है? वहाँ पर प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल होता है। अब यहाँ पर हम लोग सेलेक्टिवली रीअब्जॉर्प्शन की बात कर रहे थे, इसमें पॉइंट नंबर थ्री को देख रहे थे, कहते proximal convoluted tubule eighty percent reabsorption हमारे पास प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल में होती है। तो मैं फिर कह रहा हूँ आप लोगों को पता हो कि most of the reabsorption take place in proximal convoluted tubule और eighty percent of the N H C L and water reabsorbed in वही प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल में हो रही होती है। हाँ, बाकी यहाँ पे ऐसा जहाँ पर एम सी क्यू पॉइंट नहीं है।
नेक्स्ट हमारे पास जो तीसरा है, इसके हमारे पास वो ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स आ जाते हैं। सॉरी ट्यूबुलर एक्सक्रीशन है। कहते हैं पैरा पैराट्यूबुलर एक्सक्रीशन इसमें लाइक एम सी पॉइंट नहीं है, ठीक है? जस्ट ये आप लोगों को पता हो रिवाइज़ करवा देता हूँ थोड़ा अल्ट्रा फिल्ट्रेशन में हमारे पास ई फेरेंट का डायमीटर हाफ़ होता है ए फेरेंट से, और ट्वेंटी परसेंट प्लाज्मा हमारे पास बोमन कैप्सूल में जो है वो फ़िल्टर होता है। सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन में हमारे पास ये जो पहले दो पॉइंट्स है, ये आपको पता हो, तीसरा भी पता हो कि एटी परसेंट रीअब्जॉर्प्शन हमारे पास प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में होती है और एटी परसेंट यानी सी एंड वाटर हमारे पास प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में रीअब्जॉर्ब होता है। That is it बाकी यहाँ पर ऐसा और कुछ भी नहीं है। एक और चीज़ ध्यान में रखें कि हमारे पास असेंडिंग असेंडिंग लिम्ब होते हैं, उसके बाद डिसेंडिंग लिम्ब होते हैं और कलेक्टिंग अच्छा असेंडिंग लिम्ब हमारे पास ये इम्परमिएबल टू वाटर होते हैं, ठीक है? लेकिन it is permeable to sodium potassium chloride और ये चीज़ें। तो ये पॉइंट्स मिस हो गए थे, ये भी आप लोगों ने ध्यान में रखने कि ascending limb impermeable to water but permeable to sodium chloride and potassiums descending limb ये हाईली परमिएबल होते हैं वाटर से, ठीक है? ये पता हो। और कलेक्टिंग डक्ट्स भी हमारे पास इम्परमिएबल होते हैं और A D H make it permeable ठीक है? जस्ट ये तीन पॉइंट्स भी आप लोगों ने अपने पास लिख लेने इंपॉर्टेंट है। अच्छा नेक्स्ट हमारे पास आता है इसमें kidney as an osmo regulatory organ तो kidney as an osmo regulatory organ में हमारे पास फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल कहता है कि कंट्रोल ऑफ़ वाटर लेवल कहता है कि solute potential in the blood in is maintained by ADH question आ सकता है कि solute potential in the blood is maintained by आपको पता हो कि एडीएच एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन जो है वो उसको मेंटेन कर रहा होता है। अब जिस वक्त हमारे पास वाटर का लेवल डिक्रीज़ होता है तो हाइपोथैलेमस जो है वो वो एक्टिव हो जाता है और वो डिटेक्ट करता है fall in the blood solute potential वो रिलीज़ करता है एडीएच को। एडीएच क्या करता है? इंक्रीज करता है permeability of distal convoluted tubule and collecting ducts तो वाटर वाटर एब्जॉर्ब हो जाता है, ठीक है? एंड यूरिन हमारे पास कंसनट्रेटेड हो जाए कंसनट्रेट हो जाता है। सिंपल एज that मैं आपको अगर सिंपल मैकेनिज्म बताऊँ। फॉर एग्जांपल आपकी बॉडी में वाटर की कमी हो गई है, ठीक है? अब बॉडी क्या करेगी? वो हाइपोथैलेमस को बताएगी। हाइपोथैलेमस क्या करेगा? जिस वक्त देखेगा कि अब यार वाटर की कमी हो गई है तो वो क्या करेगा कि वो एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन को रिलीज़ करवाएगा। अब एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन क्या करेगा? एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन जाएगा सीधा आ, आप लोगों के पास डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल में और कलेक्टिंग डक्ट्स में, ठीक है? और इनको एक्टिव कर देगा और ये क्या करेंगे? वाटर को एब्जॉर्ब करना शुरू कर देंगे। लाइक उसको यूरिन में एक्सक्रीट नहीं करेंगे, उसको एब्जॉर्ब करना शुरू कर लेंगे। इन this and आप लोगों की बॉडी में वाटर की जो वो आती है वो बैलेंस हो जाएगी और as in at the result आखिर में आप लोगों की जो यूरिन होगी वो कंसनट्रेटेड हो गई। ठीक है जस्ट ये ध्यान में रखें that is it दूसरी चीज़ हमारे पास कहता है कि control of blood sodium level ठीक है, अब वो भी किडनी का ही काम होता है।
ठीक है? अब यहाँ पर कहते हैं कि Na level maintain by the aldosterone aldosterone secreted by the adrenal cortex adrenal cortex यानी जैसे अच्छा यहाँ पर भी आप लोग ध्यान में रखें कि हमारे पास वाटर के साथ साथ ये जो किडनीज़ हैं, ये अपने जो सोडियम लेवल है, उसको भी मेंटेन करती हैं। अब सोडियम लेवल किस तरह से मेंटेन होता है, उसके लिए जस्ट सिंपल यही है कि उसको हम लोगों ने बात की थी वाटर लेवल को बैलेंस करने के लिए एडीएच आता है हाइपोथैलेमस से। अब सोडियम लेवल के लिए हमारे पास इसको एल्डोस्टेरोन जो है वो कंट्रोल कर होता है या मेंटेन कर होता है और aldosterone is secreted by adrenal cortex ठीक है? जब शुगर लेवल हमारे पास कम होता है एड्रिनल कॉर्टेक्स से हमारे पास एल्डोस्टेरोन आता है और ये हमारे पास मेंटेन करता है सोडियम लेवल को that is it ठीक है? ये सोडियम पोटाशियम पंप्स को जो है वो एक्टिवेट कर लेता है और हमारे पास सोडियम के अमाउंट को या सोडियम की कंसनट्रेशन या उसके जो वो है लेवल है उसको बैलेंस करता है that is it तो ये दोनों पॉइंट्स आप लोगों ने ध्यान में रखने हैं। वाटर को कौन बैलेंस करता है? A D H A D H hypothalamus से आता है। सोडियम को कौन बैलेंस करता है? मेंटेन करता है, वो एल्डोस्टेरोन है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये एल्डोस्टेरोन है। ठीक है? तो ये दोनों पॉइंट्स आप लोगों के पास लिखे होने चाहिए। नेक्स्ट हमारे पास इसमें आ जाता है यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन ठीक है? अब ureter is rarely the site of infection आप लोगों को एमसीक्यू आ सकता है कि which one of the following part of urinary tract is rarely site of infection like like वहाँ पर इन्फेक्शन बहुत कम होता है तो वो यूरिटर्स होते हैं। यूरिटर्स में बहुत कम इन्फेक्शन होता है तो ये भी आप लोगों का एक एमसीक्यू पॉइंट है, ठीक है? रेयरली इन्फेक्टेड साइट कौन सा है? यूरिटर्स अब यूरिटर में सॉरी इसमें हमारे पास जो यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन है <clears throat> classification कर लूँ, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पाइलियोनेफ्राइटिस किडनी के इन्फेक्शन को कहते हैं पाइलियोनेफ्राइटिस ब्लेडर के इन्फेक्शन कहते हैं सिस्टिसिस और यूरिथ्रल इन्फेक्शन को कहते हैं यूरेथ्राइटिस <clears throat> चार पॉइंट्स हो गए। एक मैंने ऊपर आपको बताया कि हमारे पास जो यूरिटर्स होते हैं, ये रेयर इन्फेक्टेड इन्फेक्शन साइट्स हैं। जो पोलिनेफ पोलिनोनेफ्राइटिस है, ये किडनी के इन्फेक्शन को कहते हैं, ठीक है। जो सिस्टिसिस है, ये ब्लेडर के इन्फेक्शन को कहते हैं, ठीक है। <clears throat> और जो यूरिथ्राइटिस है, ये यूरिथ्रल इन्फेक्शन को कहते हैं। अब ये चारों मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज पॉइंट हैं, ये आपको लाजमी पता हो। आप लोगों के पास ये लिखे होने चाहिए। कॉजेज़ बता रहा है बैक्टीरिया और फंगल। बैक्टीरिया के नाम मेंशन है, फंगस के भी मेंशन है। <clears throat> एक मरतबा पढ़ ले, लेकिन ये मोस्टली नहीं पूछ रहे होते। आप लोगों को जस्ट इनका इंट्रोडक्शन बताऊँ कि हमारे पास इन्फेक्शन ऑफ किडनी को क्या कहते हैं, इन्फेक्शन ऑफ ब्लेडर को क्या कहते हैं, इन्फेक्शन ऑफ यूरिथ्रा को क्या कहते हैं, तो ये आपको पता हो। और यूरिटर हमारे पास रेयरली साइट ऑफ इन्फेक्शन है, वहाँ पर इन्फेक्शन बहुत कम होता है।
तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि हमारे पास एक्सक्रीटरी सिस्टम में हमारे पास कौन कौन से प्रॉब्लम्स जो है वो हो सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास जो है वो इसमें आता है kidney stone. Kidney stones are hard crystalline materials, ठीक है। या कोई एम सी क्यू पॉइंट नहीं है, लाइक एम सी क्यू में इस तरह की चीज़ें नहीं आती। सिम्टम्स क्या है, कहते हैं कि travelling from the kidney to bladders cause pain only, pain भी at the side belly और the groin and the colour of the urine becomes a pinkish और रेडिश। क्वेश्चन आ सकता है कि जब किडनी स्टोन्स हों और हमारे पास उस वक्त जो यूरिन का कलर होता है वो कैसा होता है, ये क्वेश्चन आप लोगों ने ध्यान में रखना है। Chemical nature of the stones, calcium and the combination होता है, हाँ, ऑक्सलेट्स एंड प्रोटीन्स। सेवेंटी परसेंट हमारे पास जो स्टोन्स होते हैं वो इन the form of जो है वो कैल्शियम होते हैं, या हम लोग ऑक्सलेट्स भी कह सकते हैं या प्रोटीन्स भी कह सकते हैं। सेवेंटी परसेंट हमारे पास यानी कि कैल्शियम स्टोन्स होते हैं। Five to ten percent uric acids की वजह से हो रहा होता है और one to three percent amino acid cystine की वजह से हो रहा होता है। कहता है कि infection in the urinary tract called as struvite और इन्फेक्शन स्टोन, ये फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट होता है। तो ये कुछ न्यूमेरिकल वैल्यूज़ हैं, इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ से समटाइम्स क्वेश्चन आता है कि most of the kidney stones are, तो कैल्शियम स्टोन्स होते हैं, ठीक है, सेवेंटी परसेंट कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। और सबसे कम अमाइनो एसिड सिस्टीन्स इन्वॉल्व होते हैं किडनी स्टोन में। अच्छा, कॉजेज़ क्या है? Hypocalcaemia, increase calcium in the blood, hyperthyroidism, ठीक है। लाइक ये जस्ट आप लोगों को इसके कॉजेज़ पता हो, hypercalcaemia, hyperthyroidism, hyperoxaluria and hyper uricaemia. ये इन्हीं की बात करें जो हम लोग स्टोन्स की बात की है, कैल्शियम की, अमाइनो एसिड्स की और ये यूरिक एसिड वगैरह की, ये इन्हीं की बात कर रहे हैं, ठीक है। बाकी इसमें ट्रीटमेंट के zero point five centimetre can pass through the kidney, one centimetre can not. Procedure depends upon the type and size of the stone. अच्छा, इसमें हमारे पास कहते हैं कि ट्रीटमेंट हमारे पास कहते हैं कि सिर्फ ज़ीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर ये जो स्टोन होता है ये किडनी से पास कर सकता है, वन या उससे ज़्यादा वाला स्टोन नहीं पास कर सकता है किडनी से। यहाँ पर उसने कुछ लाइक इसमें कुछ प्रोसीजर्स बताए हैं, ठीक है, आ, ये आप लोग देख लें। लाइक यहाँ पर ऐसे कोई एम सी क्यू पॉइंट नहीं है, ठीक है, लेकिन आप लोग यहाँ पर जस्ट ये ध्यान में रख लें कि हमारे पास जो नेफ्रोलिथोट्रिप्सी होती है, ठीक है, पेरिक्यूटेनियस नेफ्रोलिथोट्रिप्सी ये लार्ज स्टोन के लिए होती है एंड मोर कॉमनली यूज, ठीक है। नेफ्रो सॉरी पेरिक्यूटेनियस नेफ्रोलिथोट्रिप्सी। जो दूसरी हमारे पास extra corporeal shock wave lithotripsy, ये स्मॉल स्टोन के लिए होती है, वो ये इसमें स्मॉल वेव्स होती हैं। क्वेश्चन आ सकता है कि अगर हमारे पास किडनी में स्मॉल स्टोन है, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर या सम इससे भी कम, तो फिर उसके लिए हम लोग कौन सी टेक्निक यूज़ करेंगे? तो उसके लिए हम लोग extra corporeal shock wave lithotripsy use करेंगे। और अगर वो आपसे क्वेश्चन करे कि अगर स्टोन लार्ज है तो उस वक्त हम लोग कौन सी जो है वो यूज़ करेंगे, तो हम लोग उस वक्त प्री क्यूटेनियस नेफ्रो लिथोट्रिप्सी यूज़ कर रहे होते हैं और ये मोस्ट कॉमनली यूज़ होती है। ये आपको पता हो that is it उसके बाद यहाँ पर है हाँ ओल्ड मेथड ट्यूब जो है वो पेशेंट की बैक बैक पर जो है इंसर्ट की जाती है to kidney scope is run ultrasound waves and ये होता है इसमें एम सी क्यू पॉइंट नहीं है, ठीक है? उसके बाद हम लोग बात करते हैं इसमें फर्दर रीनल फेलियर या किडनी फेलियर की, ठीक है? इसके उसने एक्यूट अब हमारे पास दो तरह के रीनल फेलियर होते हैं, एक एक्यूट रीनल फेलियर होता है एक्यूट किडनी फेलियर होता है और एक क्रॉनिक होता है। एक्यूट वाला ये सडनली होता है और क्रॉनिक वाला ये gradual loss of kidney function तो वो क्रॉनिक होता है जस्ट डेफिनेशन पता हो। एक्यूट में कहता है कि suddenly become unable to filter the filter develop rapidly in a few days causes क्या ब्लड क्लोट्स ये and that like just पता हो कि एक्यूट वाली सडनली हो जाती है किडनी फेलियर तो जो क्रॉनिक होता है ये gradual loss of kidney function तो वो क्रॉनिक किडनी फेलियर होता है। Can you progress to end stage renal disease like इसमें भी एम सी क्यू पॉइंट नहीं है, ठीक है? ये लाइक बस इतना बताओ diabetes hypertension and long use of anti inflammatory drugs and other analgesic medicine उनकी वजह से काज होती होती है सिंपल एज that बाकी एम सी क्यू पॉइंट यहाँ पर नहीं है। ट्रीटमेंट की बात करते हैं। ट्रीटमेंट इसमें दो तरह की आ जाती हैं, एक एक्यूट और एक्यूट के लिए हम लोग डायलिसिस और डाइटरी मॉडिफिकेशन यूज़ करते हैं और जो क्रॉनिक होते हैं इसके हम लोग medication to control diabetes hypertension means just Jin Jin disease की वजह से ये ग्रेजुअल लॉस हो रहा होता है, उन डिजीज़ के लिए हम लोग जस्ट सिंपल मेडिकेशन यूज़ करते हैं। लेकिन जब एक्यूट वो हो किडनी फेलियर तो उसके लिए हम लोग डायलिसिस यूज़ करते हैं, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। अच्छा नेक्स्ट हमारे पास इसमें आ जाता है रीनल डायलिसिस। अब हम लोग ने बात की कि अगर एक्यूट हो तो उसके लिए हम लोग डायलिसिस यूज़ करते हैं। अब डायलिसिस क्या है? इसमें हम लोग जो है वो टॉक्सिन्स अब किडनी का फ़ंक्शन क्या है? जितने भी हमारे पास ये टॉक्सिन्स वगैरह ये चीज़ें इनको एलिमिनेट करती है फ्रॉम ब्लड। तो अब डायलिसिस से हम लोग क्या कर रहे होते हैं? टू फ़िल्टर द टॉक्सिन्स. अब डायलिसिस हमारे पास दो तरह की होती है, एक पेरिटोनियल डायलिसिस एंड हीमोडायलिसिस। अब पेरिटोनियल डायलिसिस और हीमोडायलिसिस डायलिसिस का जस्ट आपको आ, इसमें M C Q point ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोग पढ़ लो। पेरिटोनियल डायलिसिस में हम लोग दो कैथेटर्स यूज़ कर रहे होते हैं एब्डोमिनल कैविटीज़ में ऑन this and that. ये जस्ट आप लोग इस तरह कर लो कि इनको खुद ही रीड कर लें, इसमें एम सी क्यू पॉइंट नहीं है ऐसा। टाइम है तो आप लोग कर लो, अगर टाइम शार्ट है तो इनको आप लोग स्किप कर लो। जस्ट आपको बताओ कि हमारे पास दो तरह की डायलिसिस होती हैं, पेरिटोनियल डायलिसिस और हेमोडायलिसिस, that is it. अच्छा, हीमोडायलिसिस में हम लोग डायलिसिस यूज़ करते हैं, ठीक है। एंड uh, इसमें हमारे पास वन कैथेटर इन ब्लड जिसको हम लोग डायलिसर कहते हैं, and second in blood again. अच्छा, इसमें जस्ट ये ध्यान में रखें कि कैथेटर्स हम लोग सॉरी डायलिसर फ्लूइड यूज़ कर रहे होते हैं, होमियोडायलिसिस में डायलिसर यूज़ कर रहे होते हैं और ये जो पेरिटोनियल इसमें डायलिसर वगैरह यूज़ नहीं कर रहे होते। जस्ट ये आप लोग ध्यान में रख लें, ये भी काफ़ी है। बाकी इसमें एम सी क्यू पॉइंट नहीं है, अगर आप फिर भी रीड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हो। तो उसके बाद हमारे पास इसमें आ जाता है किडनी ट्रांसप्लांट। अब जब हमारे पास फॉर एग्जांपल किडनी फेल हो जाए, उसको फर्दर लाइक कोई भी चीज़ काम ना कर रही हो तो हम फिर उसके लिए किडनी ट्रांसप्लांट एक लास्ट ऑप्शन बचता है। इसमें कहते हैं replacement of replacement of or diseased or missing kidney life of the kidney with the immunosuppressive drug is five to ten years कहते हैं अगर किडनी ट्रांसप्लांट कर भी लें तो हमारे पास वो पाँच से दस जो है साल उसकी जो है वो लाइफ ऑफ़ किडनी ही होगी। अब यहाँ पर जो है वो फर्दर जो है वो इसमें भी एम सी क्यू पॉइंट नहीं है। अब हमारे पास जो है वो डोनर रेसिपेंट मैच अब ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से मैं आपको एक एम सी क्यू बताऊँगा, ठीक है? कहते हैं कि some blood same blood group must match human leukocytes antigens and are there must match at least three donor blood must not initiate and अच्छा ये देखो थ्री का इसने जो लफ्ज़ यूज़ किया ना, हमारे पास तीन चीज़ें ऐसी हैं जो कि लाजमी मैच करनी चाहिए। एक तो उसका ब्लड ग्रुप दूसरा जो है वो उसका ल्यूकोसाइट्स एंड फर्दर ये एच एल एज़ जो है वो सिक्स एच एल एज़ में हमारे पास कम अज़ कम तीन हमारे पास मैच करने चाहिए। सॉरी ये तीन उन्होंने इसका कहा है। ओवरऑल हमारे पास I think six होते हैं या कितनी चीज़ें होती हैं, ये आप लोग खुद सर्च कर लो, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है समटाइम्स वो क्वेश्चन करता है कि किडनी ट्रांसप्लांट के लिए हमारे पास डोनर और रेसिपेंट में कितनी चीज़ें जो है वो मैच करनी चाहिए। तो I think six हैं या थ्री हैं, ये कंफर्म करना आपका काम है, ठीक है। एंड uh, कहते हैं कि रिस्क एंड कॉम्प्लिकेशंस कहते हैं कि ब्लीडिंग ड्यूरिंग और आफ्टर the operation में इसमें कोई एम सी पॉइंट नहीं है। जस्ट आप लोग यहाँ से एक चीज़ सर्च करनी है कि जब किडनी ट्रांसप्लांट करते हैं तो डोनर और रेसिपेंट का जो like obviously blood group blood groups उन्होंने मैच करने होते हैं ल्यूकोसाइट्स मैच करने होते हैं, ये टोटल कितनी चीज़ें होती हैं जो कि मैच करनी होती हैं? पाँच होती हैं छः होती हैं, कितनी होती हैं, ये आप लोग खुद सर्च करोगे, ठीक है? और नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करोगे। नेक्स्ट हमारे पास जो है वो ये था आप लोगों के पास जो है वो इसमें किडनीज एक्सक्रीटरी सिस्टम के रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है थर्मो रेगुलेशंस यानी कि mechanism of maintenance of sorry body temperature. तो ये इस चैप्टर का लास्ट पार्ट है, तो इसको देखते हैं। इसमें हमारे पास फर्स्ट ऑफ ऑल आ जाता है introduction. Temperature affects rate of enzyme activity, rate of movement of the atoms and molecules, geographical distribution of animals. MCQ point यहाँ पर नहीं है। अब क्लासिफिकेशन ऑफ क्लासिफिकेशन हमारे पास जो है वो on the basis of body temperature, तो हमारे पास कुछ पॉलिक्योथर्म्स होते हैं, कुछ हीमोथर्म्स होते हैं। जो पॉलिक्योथर्म्स होते हैं ये unable to maintain the temperature within the narrow range, और जो हीमोथर्म्स होते हैं ये able to maintain the fairly constant body temperature, ठीक है। जो हमारे पास invertebrates, fishes, amphibians and reptiles होते हैं ये पोलिक्योथर्म्स होते हैं। मैमल्स और बर्ड्स हमारे पास ये होमियोथर्म्स होते हैं, ये अपना बॉडी टेम्परेचर मेंटेन करते हैं, ठीक है। लाइक हाँ एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के लिहाज से ये अपना बॉडी टेम्परेचर मेंटेन करते हैं। जस्ट इनकी डेफिनेशंस पता हो और एग्जांपल्स पता हो। पोलिक्योथर्म हमारे पास टेम्परेचर मेंटेन नहीं करते, होमियोथर्म्स हमारे पास टेम्परेचर मेंटेन करते हैं। पोइकिलोथर्म्स की एग्जांपल्स आप लोगों के पास आ जाती हैं invertebrates, fishes, amphibians and reptiles. और हमारे पास जो होमियोथर्म्स हैं इनमें हमारे पास बर्ड्स एंड मैमल्स आ जाते हैं। Classification of the base heat gaining sources. अब हमारे पास कुछ एंडोथर एंडो एंडोथर्मिस होते हैं, कुछ एक्टोथर्मिस होते हैं। जो एंडोथर्मिस होते हैं ये हमारे पास कहते हैं chemical reactions of the ingested food, और दूसरे जो एक्टोथर्म होते हैं कहते हैं कि heat from the external environment. Simple is that जो एंडोथर्म होते हैं ना वो अपना टेम्परेचर खुद मेंटेन करते हैं। लाइक हम लोग जो फूड खा रहे होते हैं उसकी मेटाबॉलिज्म हो रही होती है, तो उसकी वजह से क्या होता है, हीट जनरेट होती है। आप लोगों ने ये चीज़ ऑब्जर्व की होगी, खाना खाने के बाद बंदे को सर्दी लग रही होती है, ये चीज़ महसूस होती है स्पेशली सर्दियों में। ये खाना जैसा बंदा खाता है उसके बाद मज़ीद सर्दी लग रही होती है। क्यों? क्योंकि बॉडी का टेम्परेचर राइज कर रहा होता है और ऑब्वियसली टेम्परेचर डिफरेंस होता है, बाहर का टेम्परेचर और मीन्स बंदे को ज़्यादा महसूस हो रहा होता है, तो उसकी वजह से ये सीन हो रहा होता है। और जस्ट नीचे एग्जांपल्स हैं एंडो एंडोथर्म्स की और एक्टोथर्म्स की, तो ये आप लोगों ने ध्यान में रखनी है। एग्जांपल्स जहाँ पर भी मेंशन हो, मैं अगर आप मैं आपको ना भी बताऊँ कि यार इसको आप लोगों ने याद करना है, वो आप लोग खुद ब खुद ही इसको ध्यान में रख लिया करो, ठीक है। एग्जांपल्स इंपॉर्टेंट होती हैं क्योंकि ये जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं इसमें मोस्टली उनकी कोशिश होती है कि वो आपको एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन दें, तो एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन इसी तरह से बनते हैं, ठीक है। क्वेश्चन कर सकता है कि आपसे फिशेज हमारे पास एंडो एंडोथर्मस हैं या एक्टोथर्मस हैं, तो वो एक्टोथर्म्स हैं, ठीक है। ये आप लोगों ने चीज़ें इस तरह से जहन में लाजमी रखनी है। उसके बाद हमारे पास आ जाता है थर्मो रेगुलेशन इन ह्यूमंस। अब हमारे पास कहता है कि नॉर्मल जो टेम्परेचर होता है वो 36.4 टू 37.3 डिग्री रेंज ऑफ टेम्परेचर होता है। अब ये बिल्कुल एग्जैक्ट वैल्यूज़ हैं तो ये आपको बताना चाहिए। समटाइम्स ये भी पूछ सकता है, ठीक है। तो उस वक्त स्टूडेंट्स कन्फ्यूज, अब ये हालांकि ये बहुत आसान है कि नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर, लेकिन जो पॉइंट्स के बाद वैल्यूज़ दी हुई हैं ये आपको कंफ्यूज कर सकती हैं, तो इसको आप लोगों ने एग्जैक्ट इसी तरह याद करना है, ठीक है। थर्मोजेनेसिस एक प्रोसेस है जिसमें हीट प्रोडक्शन होती है और हमारे पास ये हमारे पास जो ये होता है it is regulated by nervous and hormonal system. Question हो सकता है कि हमारे पास थर्मो रेगुलेशन इन ह्यूमंस या थर्मोजेनेसिस हमारे पास जो है वो it is regulated by option A nervous system, option B hormonal system, option C both, option D none. तो it is regulated by both nervous and hormonal system, so option C is correct. इस तरह से वो आपको एमसीक्यू दे सकते हैं। अब इसकी बेस पर हम लोग बोलते हैं कि मेरे पास कुछ शिवरिंग थर्मो रेगुलेशन होती हैं, कुछ नॉन शिवरिंग होती हैं। शिवरिंग हमारे पास stimulation of the voluntary muscles by the motor motor neurons increase heat production five time. अब शिवरिंग लाइक आपने देखा हो जब लाइक हमें भी जब जिस वक्त सर्दियों में सर्दी लग रही होती है तो हम लोग शिवरिंग कर रहे होते हैं, कांप रहे होते हैं। तो वो शिवरिंग से क्या होता है, हमारा मेटाबॉलिज्म इंक्रीज़ हो रहा होता है और मेटाबॉलिज्म इंक्रीज़ होता है तो हीट प्रोडक्शन ज़्यादा होती है। तो ये बेसिकली फिर वो यही बात कहना चाह रहा है कि शिवरिंग में हमारे पास हीट प्रोडक्शन फाइव टाइम्स ज़्यादा होती है as compare to non shivering.
थर्मोरेगुलेशन। तो ये दो पॉइंट्स आप लोगों ने ध्यान में रखने हैं। जो नॉन शिवरिंग कहते हैं कि हमारे पास thyroxine increase the heat production long term effect and adrenaline increase the heat production short term effect. देखिए दो एमसीक्यूज आप लोगों को यहाँ से भी मिल गए कि नॉन शिवरिंग में हमारे पास थायरोक्सिन और एड्रेनालिन हमारे पास हीट को जो है वो प्रोड्यूस कर रहे होते हैं। थायरोक्सिन क्या कर रहा होता है, ये हीट प्रोडक्शन को जो है वो लॉन्ग टर्म इफेक्ट के लिए प्रोड्यूस कर रहा होता है और जो हमारे पास एड्रेनालिन है ये शॉर्ट टर्म इफेक्ट के लिए आपकी हीट प्रोडक्शन कर रहा होता है। तो ये दो एमसीक्यू पॉइंट भी आप लोगों ने लाजमी जहन में रखने हैं। उसके बाद आप लोगों के पास आ जाता है हीट लॉस। अब हीट लॉस में 50% रेडिएशन ऑफ टोटल हीट हमारे पास लॉस हो रही है, बाकी इसमें ऐसा कोई एमसीक्यू पॉइंट नहीं है। Heat conservation, fatty tear fatty layer in the hypodermis, वो हीट को प्रिवेंट कर रही होती है, कंजर्व कर रही होती हैं। बाकी इसमें भी एमसीक्यू पॉइंट्स नहीं है। रोल ऑफ हाइपोथैलेमस, अब ये देखते हैं, कहते हैं कि कंट्रोल द ब्लड टेम्परेचर, ठीक है। क्वेश्चन आ सकता है कि which one of the following part of brain control the blood temperature, तो वो हमारे पास हाइपोथैलेमस है। ये पॉइंट भी आप लोगों को लाजमी पता हो। Skin has receptors that send the signal to hypothalamus and sensory areas of the cortex. Vasodilators, radiation connection, contract conduction, activation of the sweat glands, decrease the metabolic activity, vaso vasoconstriction, radiation convention of the sendritis में like MCQ MCQ point नहीं है। जस्ट आपको ये चीज़ पता हो कि बॉडी कंट्रोल टेम्परेचर, बॉडी का जो sorry blood control temperature, control of control of the blood temperature, वो किसका रोल होता है, वो हाइपोथैलेमस का रोल होता है। तो ये था आप लोगों के पास थर्मोरेगुलेशन और ये था ओवरऑल आप लोगों के पास आप लोगों का चैप्टर नंबर फिफ्टीन Homeostasis. अच्छा, लास्ट में इसने फीवर का लिखा, कहते हैं कि increase in core temperature in fever or pyrexia causes malaria या टाइफाइड, मैकेनिज्म उसने बताया। ये ऑब्वियसली हम लोग इम्यूनिटी वाले चैप्टर में करके आएंगे, वही चीज़ लिखी हुई है, इसमें एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं है। ये था आप लोगों के पास Homeostasis वाला चैप्टर। उम्मीद है कि आप लोगों ने काफ़ी कुछ सीखा होगा। क्वेरीज आप लोग क्वेश्चन जो है वो कोई भी हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर कर सकते हैं। Thank you. और वो मुझे बिल्कुल आप एक क्वेश्चन लाजमी बताना है कि किडनी ट्रांसप्लांट में डोनर और रेसिपिएंट में कितनी चीज़ें मैच करनी चाहिए, ठीक है। तो ये आप लोगों का टास्क था, इंपॉर्टेंट है वो, और ये मुझे आप लोगों ने लाजमी कमेंट सेक्शन के अंदर बताना है कि कितनी हमारे पास जो है वो चीज़ें जो है वो फैक्टर्स जो है वो मैच होने चाहिए during kidney transplant of donor and recipient. तो thank you.